सुबह आठ बजे से जुड़िए biztak के साथ। बताएँगे बजट की हर छोटी बड़ी बात। टैक्स का आपकी जेब पर क्या होगा असर? देंगे बाजार में पैसे बनाने का गुरु मंत्र। क्या होगा सस्ता, क्या महँगा? होगी आपकी काम की हर बात, तो फटाफट जुड़िए biztak के साथ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak, मैं हूं रजत देवगन। जिसका डर था वही हुआ, बजट से पहले बाजार धड़ाम, ऊपरी स्तरों पर जबरदस्त प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। अच्छा, Gift Nifty बताया था हमारे बाजारों को तो वरदान मिला हुआ है, ग्लोबल बाजार टूटेंगे हम नहीं टूटेंगे। Gift Nifty बताया था इकतालीस पॉइंट्स के आसपास तेज खुलेंगे। बाजार की जो ओपन हुआ वो आज चौबीस हजार आठ सौ तिरपन के लेवल पे ओपन हुआ, चौबीस हजार आठ सौ चौवन का ही हाई है, यहाँ पर, जहाँ पर ओपन हुआ वहीं पर ही हाई लगाने के बाद वन वे ट्रैक पे टूटे हैं, कोई भी मौका ही नहीं मिल रहा था बाहर निकलने का। बहुत ही जबरदस्त प्रॉफिट बुकिंग Nifty को आज ले गई 24,508 के लेवल पे। जी हाँ, ये आज के दिन का लो है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है कि ये पिछले चार ट्रेडिंग सेशन तक देखोगे तो 24,500 का स्तर टूटा नहीं है Nifty पे। तो आज जो क्लोजिंग आई वो 24,530 के लेवल की आई, दो सौ उनहत्तर अंकों की गिरावट के साथ Nifty ने क्लोजिंग दी है। एक परसेंट बैठता है, एक परसेंट में ही हाहाकार मच गया क्योंकि मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक्स निपट लिए। आज बहुत ही जबरदस्त प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है छोटे मझौले स्टॉक्स में। बावन हजार दो सौ पैंसठ के लेवल पे Nifty बैंक बंद हो गया, तीन सौ पचपन अंक गवाकर, और अस्सी हजार छह सौ चार के लेवल पे sensex हुआ है बंद, सात सौ अड़तीस अंकों के नुकसान के साथ। बजट से पहले की मुनाफा वसूली है। छियालीस स्टॉक्स Nifty के लाल निशान में बंद हुए हैं, मात्र चार स्टॉक्स हिम्मत करके ऊपर चढ़ रहे थे, उस पर भी भरोसा था। Infosys, Infosys के नतीजे बहुत अच्छे आए थे, ऐसा लगा था बहुत ही धुआंधार चलेगा क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में एडीआर लगभग साढ़े आठ परसेंट ऊपर था, लेकिन आज तेज तो हुआ था, साढ़े तीन चार परसेंट ऊपर भी गया था, लेकिन जो क्लोजिंग आई है वो है पौने दो परसेंट। Infosys Nifty का टॉप गेनर। इसके बाद तो बताने लायक कुछ रिटर्न ही नहीं है क्योंकि ITC आधे फीसदी गेंस के साथ बंद हुआ है, Asian Paints भी आधे फीसदी चढ़ा और ब्रिटानिया हल्की तेजी के साथ बंद हुआ है, बाकी सब लालम लाल। Nifty के जो टॉप लूजर्स हैं उसमें आया Tata Steel पांच परसेंट नीचे, JSW Steel निपट लिया आज साढ़े चार परसेंट नीचे, बीपीसीएल चार परसेंट टूट गया, Hindalco चार परसेंट नीचे बंद हुआ और ओएनजीसी जो पिछले कुछ, कुछ दिनों से सरपट दौड़ रहा था आज साढ़े तीन परसेंट ढेर हो गया। एफएनओ गेनर्स में फिर से आपको Infosys दिखाई देगा। अब आप समझ सकते हो Nifty का ही टॉप गेनर जो मात्र पौने दो परसेंट चढ़ा वही आज वायदा कारोबार का ही टॉप गेनर साबित हुआ। उसके बाद एम्फेसिस शुरुआत में तेज था, फिर यहाँ पर मुनाफा वसूली हुई। एस्ट्रल लिमिटेड मुश्किल से एक परसेंट चढ़ पाया। ITC और पेज इंडस्ट्रीज हल्की तेजी के साथ बंद हुए हैं। लेकिन अब आप क्वांटम देखो गिरने वालों का, जिसमें परसिस्टेंट छह परसेंट से ज्यादा टूट गया। इसके अलावा कमिंस छह परसेंट टूटा है वायदा बाजार में, एमसीएक्स इंडिया छह परसेंट नीचे, मदरसन छह परसेंट नीचे, डिक्सन छह परसेंट नीचे, साढ़े पांच परसेंट इनफैक्ट। और ऐसी कतार में लगे हुए गिरने वालों की संख्या आज बहुत ज्यादा है। चढ़ने वालों में तो कुछ दिखाई दे नहीं रहा। मिड कैप स्टॉक्स में फिर भी कुछ इक्के दुक्के नाम आपको दिखाई दे जाएँगे, जैसे कि वीएसटी इंडस्ट्रीज ग्यारह परसेंट ऊपर बंद हुआ है। इलेक्ट्रोस्टील कास्टिंग जाते जाते एकदम से तेज हो गया, सवा छह परसेंट के रिटर्न देके गया। टीटीएमएल पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशन से एक्टिव है ये स्टॉक, लेकिन आज ना ऊपरी स्तरों पे मुनाफा वसूली भी हुई है। अच्छा, आरवीएनएल में आज एकदम से सरप्राइज मूव था, निचले स्तरों से खरीदारी। एक तो एलआईसी ने हिस्सा बढ़ाया और दूसरा इनको इनके केस पेंडिंग पड़ा हुआ था, उस, उसका जो फैसला आया आरवीएनएल के पक्ष में आ गया।
तो एक मॉनेटरी अवार्ड भी मिला है आरवीएनएल को, इसकी वजह से ये स्टॉक तेज हो गया। जुबिलेंट फार्मोवा नतीजे आए थे, ये स्टॉक तेज हुआ साढ़े तीन परसेंट और टीम लीज तीन परसेंट तेज हुआ, लेकिन हिचकोले खाते खाते तेज हो रहे थे, वन वे डायरेक्शन मूव किसी में भी नहीं था। मिड कैप लूजर्स की संख्या है ज्यादा और उसमें चेन्नई पेट्रो एक्स डिविडेंड हुआ है आज ग्यारह परसेंट नीचे, आरती फार्मा पौने आठ परसेंट टूट गया, भारत बिजली सात परसेंट से ज्यादा टूटा है, अंबर एंटरप्राइजेस सात परसेंट नीचे, जेके पेपर साढ़े छह परसेंट नीचे, परसिस्टेंट तो खैर वायदा कारोबार पे ही टूटा है, Schneider, Cummins, R I I L ये सब स्टॉक्स छह परसेंट से ज्यादा टूटते हुए नजर आए। मेटल स्टॉक्स निपट लिए आज के सत्र में, जेएसएल छह परसेंट से ज्यादा टूटा, एनएमडीसी साढ़े पांच परसेंट नीचे, हालत टाइट थी। Tata Steel, JSW Steel, JSPL, Hindalco Steel Authority कहीं छुपने की जगह नहीं थी। फिर सरकारी कंपनी में भरोसा था तो भरोसा भी टूट गया, सरकारी कंपनियों का इंडेक्स ही लुढ़क गया। सीपीएसई इंडेक्स में सतलुज जल विद्युत निगम चार परसेंट नीचे, एनएलसी इंडिया साढ़े तीन परसेंट नीचे, एनबीसीसी, ओएनजीसी, कोल इंडिया साढ़े तीन परसेंट टूटते नजर आए। एनटीपीसी जैसा स्टॉक चढ़ने में इतनी हिम्मत चाहिए ऐसे, टूटने में एक ही दिन लगाया, साढ़े तीन परसेंट नीचे आ गया। कोची शिपयार्ड और पावर ग्रिड भी टूट गए। Oil and gas play negative हो गया, कैस्ट्रॉल साढ़े पांच परसेंट नीचे बंद हुआ, HPCL, GAIL, BPCL, ONGC, IOC, GSPL, Oil India यहां पर सब में गिरावट देखने को मिली। आपको लग रहा होगा गिरने वालों की सूची ले आया मैं, तो हाँ आज गिरने वालों की ही बात होगी क्योंकि गिरने वाले ज्यादा हैं, चढ़ने वाले तो दिख ही नहीं रहे मार्केट में। रियल एस्टेट स्टॉक्स में Sobha, DLF, Godrej Properties, Phoenix Limited, Lodha, Oberoi Realty ये सब स्टॉक्स नीचे बंद हुए हैं। ऑटोज की भी हालत टाइट हो गई। मदरसन पिछले कुछ दिनों में बहुत तेज था लेकिन अब प्रॉफिट बुकिंग भी तगड़ी देखने को मिल रही है, छह परसेंट नीचे। अपोलो टायर्स पौने पांच परसेंट नीचे बंद हुआ, MRF, Tata Motors, Bosch, Exide, Bajaj Auto, Bharat Forge सब नीचे बंद हुए हैं। सरकारी बैंक्स, प्राइवेट बैंक्स कहीं छुपने की जगह नहीं थी। पीएसयू बैंक्स में IOB, UCO Bank, PSB, Canara Bank, Central Bank, Bank of Baroda सब नीचे थे और प्राइवेट बैंक्स में Federal Bank, City Union Bank, Bandhan Bank, IDFC First Bank, IndusInd Bank ये भी नीचे बंद हुए। कोई सेक्टर हरे निशान में नहीं था, सब लालम लाल थी स्क्रीन आज। इसी बीच एक आईपीओ ओपन हुआ हुआ है, तेईस जुलाई तक ओपन रहेगा। सनस्टार लिमिटेड का आईपीओ पहले दिन 4.21 टाइम सब्सक्राइब हो चुका है। छोटा इशू साइज है 510 करोड़ रुपए का और अभी तक 4.21 टाइम सब्सक्राइब हुआ है। इसमें फ्रेश इशू है 397.1 करोड़ रुपीस, बाकी का ओएफएस है। अब आगे क्या होगा? बाजार बंद होने के बाद रिलायंस इंडस्ट्रीज के नतीजे आए, नतीजे ठीक नहीं साउंड कर रहे, तो रिलायंस इंडस्ट्रीज के स्टॉक पे नजर रहेगी। अच्छा, फिर रिलायंस इंडस्ट्रीज अगर हल्का नीचे भी गया तो संभालने आ सकता है HDFC bank, Kotak bank, अगर इन्होंने नतीजे अच्छे दे दिए तो देखना होगा शनिवार को नतीजे हैं HDFC bank, Kotak bank के, ये क्या करते हैं। क्योंकि अब अच्छा विप्रो ने ये IT pack बहुत सपोर्ट कर रहा है मार्केट को, तो विप्रो ने भी गाइडेंस अपनी बढ़ा दी है, Infosys ने भी गाइडेंस बढ़ाई थी, तो आईटी एक छुपने की जगह हो सकती है मार्केट में। तो Reliance Industries, HDFC bank, Kotak bank, Wipro, इनके नतीजे इंपैक्ट करेंगे stock market को। बाईस जुलाई को इकोनॉमिक सर्वे आएगा सोमवार को, सबसे बड़ी कवरेज आप biz tak पे ही देखेंगे। और उसके बाद फिर तेईस जुलाई को एक मैराथन रन होगी biz tak पे, बजट का सबसे बड़ा सेशन आप biz, tak पे लाइव देखिए, लाइव स्ट्रीम्स ऑन रहेंगी जिसमें हम बड़े-बड़े जानकारों से पूछने की कोशिश करेंगे, इकोनॉमिस्ट से भी और मार्केट एक्सपर्ट से भी, कि अब करना क्या चाहिए, देश की अर्थव्यवस्था की जो गति है क्या वो और तेज होगी इस बजट के बाद, और दूसरा stock market पे उसका क्या रिएक्शन आएगा, आपके पोर्टफोलियो पे क्या रिएक्शन आएगा, ये भी आपको बताते चलेंगे। तो लाइव स्ट्रीम्स ऑन रहेंगी 23 जुलाई को, आप प्लीज़ और प्लीज़ biztak के साथ कनेक्टेड हो जाइएगा सुबह सुबह। बाजार बजट से पहले ही हल्का हो गया, एकदम से प्रॉफिट बुकिंग आई है, जिसका खतरा था वो हो चुका बाजार में। आज Nifty बेहद अहम स्तर पे बंद हुआ है। चार ट्रेडिंग सेशन से हमने ये लेवल्स टेस्ट तो किए हैं लेकिन इसको तोड़ के नीचे बंद नहीं हुए, तो चौबीस पाँच सौ का स्तर Nifty ने अभी तक होल्ड कर रखा है और आज पिछले दिन के लो के नीचे भी नहीं गए हैं। ये तो हड़कंप मच गया, वो बात अलग है, लेकिन अब हो सकता है कि सोमवार को अगर पहला एक घंटा बिता दिया बाजार ने ठीक से तो पिकअप करते हुए नजर आए। बजट से जुड़े हुए शेयर ही फोकस में रहेंगे। अभी तो खैर पिट गए, सरकारी कंपनियां ऊपरी स्तरों पर मुनाफा वसूली की चपेट में आ गई, लेकिन बजट से रिलेटेड स्टॉक्स ही फोकस में रहेंगे शेयर। लेकिन ये भी बताएं आपको कि अफलातून चाल दिखाएंगे, हो सकता है वॉल्यूम से ड्राई अप हो जाए और एकदम से आपको बहुत ही वाइल्ड मूवमेंट्स देखने को मिले स्टॉक्स में, तो वो आप अगर कंट्रोल कर सकते हो तो ठीक अपनी पोजीशंस, नहीं तो फिर पोजीशन साइजेस कम रखिए। इस समय एकदम रॉबिनहुड बनकर stock market पर उतरना ठीक नहीं है, बाजार बहुत ज़्यादा वोलेटाइल रहेगा। अगले हफ्ते कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स भी हैं जिसमें यूएस में क्वार्टर टू जीडीपी का पहला अनुमान जारी हो जाएगा, उसके बाद नतीजों की तो भरमार है जिसमें Bajaj finance, Bajaj Finserv, ICICI bank, Axis bank के नतीजे आएंगे, L and T, Nestle, SBI life, Shriram finance, Cipla, IndusInd bank, ये सब Nifty कंपनियों के नतीजे आएंगे। तो रिजल्ट्स हैवी वीक भी रहने वाला है। उसके बाद ये इकॉनमी के लिहाज से बजट, इकोनॉमिक सर्वे तो बहुत इंपॉर्टेंट है ही, और सबसे बड़ी कवरेज biztak पे आप देखेंगे। आज stock market में एक परसेंट गिरावट आई है तब भी हाहाकार मच गया, वो इसलिए क्योंकि छोटे मझौले स्टॉक्स जो ज़्यादातर रिटेल क्लाइंट्स के पास होते हैं उनमें दबाव ज़्यादा देखने को मिला, लेकिन हो सकता है कि बाजार निचले स्तरों से थोड़ा बाउंस बैक करता हुआ नजर आए बजट से पहले।
biztak आपके लिए लाया है प्रीमियम मेंबरशिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायदे, जिनमें मार्केट न्यूज़लेटर, लाइव चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ। इस प्रीमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिनकी शुरुआत मात्र एक सौ उनसठ रुपए महीने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहद आसान है। biztak के यूट्यूब चैनल पर जाएं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रीमियम मेंबर।